दोस्तों आज हम आपको चश्मा खरेदने का सही तरीका बताएंगे जिस तरह जूते के साइज होते हैं उसी तरह चश्मे का भी साइज होता है हर चश्मे पर उसकी लंबाई चोड़ाई का साइज लिखा होता है लेकिन अधिकांश लोग उसके बारे में नहीं जानते चश्मे की डंडी की भीतरी हिस्से पर उसका साइज लिखा होता है जिसे इस चश्मे पर साइज इस तरह से लिखा है आपकी चश्मे पर भी ऐसा ही कुछ लिखा होगा NY12 चश्मे का मॉडल नंबर है जो कमपनी अपने हर चश्मे पर डालती है इसके बाद 50 नंबर लिखा है जो यहाँ बताता है कि यहाँ लेंस 50 mm या 5 cm चोड़ा है इसके बाद 16 नंबर लिखा है यहाँ बता रहा है कि इस चश्मे का ब्रीज यानि नाक पर टिकने वाला भाग 16 mm या 1.5 cm लंबा है नंबर 4 चश्मे की लंबाई सबसे लास्ट में 138 लिखा है इस नंबर का मतलब इस चश्मे की कनपटी वाली डंडी की लंबाई 138 mm या 13.8 cm है दोस्तो इस तरह आप नया चश्मा खरीते समय अपने साइस को चेक कर सकते हैं एक बार आपको अपने चश्मे का साइस पता चल जाए तो आपको धेर सारे चश्मे बार बार ड्राय नहीं करने पड़ेंगे